दया सागर जी मुझ पर भी टूड़ी दया कर दीछी देखो तेरा नाम दया सागर जरूर है लेकिन मैं पैसे बचाने के लिए पेट बर खाना नहीं खाता तो दया कहां से खालो तो समझे यहां जोड़ना पैर परना बंद करो और मतलब की बात करो अगर गिरवी रखने के ल ले जाकर रेल की पट्री पर रख सर लेकर चाहता है चले आते हैं ना जाने कहां से है गोवेंद कहां मर्या था तू कब से तेरा इंजार कर रहा हूं पैसा वसूल कर क्या है नहीं बड़ी मुश्किल से वसूली की है जिस किसी पर उधार बागी है ना वो हमें देखते ही ब आए दो तीन अब लम अंगल तेरा क्या चल जली कर यह लीजे पर तेरे बैसे क्या हूआ यह वसूल करके लानी सका क्या है पैसे वसूल करके नहीं ला सका शरम नहीं आती जिम्दा ही चलाया खुदकूशी करके नहीं आ सकता था वो चाहिकी दुकान वाला नारायन मैंने उसे पैसे मांगे तो उसने साफ इंकार कर दिया और कारा जाके बोल तेरे मालिक से जो करना हो कर ले मैं पैसे नहीं दूंगा अच्छा कुट्टे के मुं में शेर की जबान उसमें इतनी हिमत कैसे आ गई उसने अपने पास किराई के कुछ गुंड़े रख लिये मालिक और उन गुंड़ों के दर से तुम दुम दबा कर भाग कर चले आए बताव यह मेरी हाहा इंically वूरे 750 जर्म है है कितने रुपिय है यह यह बाट से कहते हैं लोहे का शेर और यह वो है ना कोहलें सकाला नाराएन का अारे पैसे देने से इंकार करता आप वुखके तुछ हैं अंगर वहां किने आपने फूर थे जाब है वहां कि जो ख़ंगार काई फीड़ा यहां। अच्छानग टूचाह ब्राइफ कले तो लेटो ठंडा पीओगे हुए तोहर के ठंडा करने आए हैं का करने आए हैं थंडा मगर मैं कुछ सम्जा नहीं रहे हैं अभी समझात है तो मार मार के तोहर ठोपडे को आइसान ऊबर कपड़ बनाई देंगे जैसे भठीवी पैसे नहीं है रंगा? हम्हज जब रंगा तो हटो, आफो पैसे बाइब करेंगा तो पैसे खुद बातो निकल आएगे पैसे निकल आएगे? कुद बाइध निकल आएगा है काहरहै? तो हलेज मंकोट भजम होतेंक है ये तो हर जोर्वा का छिसम कहते है का? यह बोला, अविव बताकॉं! मारी बता psychopath, यह बोला, यह बता रएका। यह बता अविव बता होाल कि अईड़न देख। हुआ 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 हुआ! बाइलर वापस मिलेगा लेकिन आपने जर्हासी बात को इतना बढ़ने क्यूतिया है ने ऐसे पैसों के लिए इना बड़ा जमेला कर दिया उस चाहे के दुकानवाले नारेन आपके खिलाप बहुत बड़ा केस तयार किया दुनिया बर शिकायति लिखवाई होना अबे वे वे वकूफ कमकल सुना तुने हाँ सुन लिया मगर इमा हम्रा का दोसरे मालिक हम तो हमार जूर में एक ही बाद जानत हैं के तोहर नमक खाया है और उनमक का खाते का जान भी देनी पड़ जाए तो हम पीछे नहीं हटेंगे जो आप हुकम करेंगे वो करकें रहेंगे बस अबे कमबक मैं कौँगा कुव में कूच जा तो क्या कूच जाएगा वकील साब आपके पूचवारे कूआ है ना हम अबे इन कूच करावत है अबे अबे रुक्तिया आप जोड़ो मालिक अबे आपके सामने बिल्कुल हनुमान है हनुमान इससे को कि आम खाने को जी कर रहा है तो कमबक पूरा पूरा पेड़ो खाड़ लाएगा वक्री साब रे रमाकान तुम आ गए हाव वक्री साब लेकिन बात यह है कि राजगिरी खांदान के जाइदाद कासरी वहरिस का आप तक हम हम प्या सागर जी आप तर्शिव रखिये मैं भी हाजिर हुआ रमाकान ताओ तुमने कहां इतनी देर लगा दी ति मैं कितनी बेचनी से तुम्हारा इंजाय कर रहा था मैंने उत्तर के सावे गाउं चान मारे से एक एक घर में जाकर पूछा मांकर मुझे कोई भी ऐसा आपमी नहीं मिला जो राजगिरी खांदान से संबत रखता हो मुझे तैसा रखता है सर कि मुझे अब दख्खन की तरफ जाना पड़ेगा हो सकता है वहां पर मुझे उस खांदान का कोई ना कोई वारिस सरौन मिल जाएगा ठीक है तुम ऐसा करो फोरण बलके आज ही दख्खन की तरफ रवाना को जाओ और किसी ना किसी तरह कोई ना कोई उस खांदान का वारिस तराश करके लोटो वक्त बहुत कम है यह खर्चे के पैसे लखो और हरवात की खबर मुझे देते रहें ठीक है जी वकेल साब अभी आप अंदर कुछ है उत्तरदक्षिन, जमीनदारी, खांदान और जयदात के बारें बातें कर रहे थे आपका उस बास से कोई तालुक नहीं है शरीमान अब सिर्फ आपने केस के बारें बात कीजिए केसम तीजरी की जमाना बड़ा खराब है ठीक है फरमाईए अब आप क्या करना चीए मुझे फिलाल तो आप यहां से तश्रीव ले जाएए और जो भी डबलेमेंट होगी मैं आपको कवर करता रहूंगा हुलू के पत्थे कुट्थे नालायक गदे यह सब तेरी मज़ा से उराच्चा वो तेरा बाप उठाएगा क्या है कि पर कि ऐसलों तो Möglichkeiten सब्सक्राइए और उन इसाइट लेकिन निकल गथ हैं साथ कुछ दान रहे और नहीं हैं ने यह नहीं नहीं मेरा मतलभ है वह पोपट की चौंच में दाना रवाना पूल गया है तेखो को और सी तरह आते जाते तूमारी वाकील सामस् verm Similarly तो बहुत जल में दाना बन कर खोद तुम्हारी चोंच में दफ करा जाओंगा और आखरे पता चला कि तुम्हारे वकील साब को तो फीज कम मिली लेकिन तुम रिश्वत जादा निकल गए रिश्वत चीज रिश्वत नहीं साब बक्षीश और क्या करूं कमाने वाला मैं अक पहले एक बात बताओ महा जות यफिश्वत शाही उपारे से किसी को मितरी खांदानान की बारे बात कर रहें तहान की अरथ अरे वापरे व बदिर वाणे वाले थोड़ी है अरे बता ऊप्रियूर नहीं थाए ढ़ तब तक कौपर्ट वो ऊपकर नहीं टपकाए गया अब बताता हूँ, आपने राजा राजकिरी का नाम तो सुना ही होगा हाँ सुना है और यह भी सुना है कि वो मर चुका है हाँ वही, उनकी अपनी कोई आद नहीं थी, बीडी जवानी में मर गई तो एक नाचने गाने वाली ने दोरे डालके उनको भास लिया और शादी कर ली उसके थोड़े दिनों बात उसका भाई उसके साथ आगे रहने लगा बस फिर क्या था, भाई बहन में मिलके राजकिरी को ची भरके भूटा उनकी सारी दौलत हड़ गए लेकिन मरने से पहले राजकिरी ने चुपके से एक वसियत नामा तयार किया जिसका किसी को पता नहीं था और जब उस वसियत नामे के बारे में उनकी दूसरी देवी को पता लगा तो वो सोर से चिलाने लगी